नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप से वी का फिर से एक नए वीडियो में दोस्तों आज हमारे पास इस टंजर की फाइब चनल का एक मिक्सर आया है जिसमें दोस्तों नौ पावर की प्रोगलम है चलिए हम इसकी टेस्टिक करेंगे और आज लाइब पूरूप डैसे रिपेर करके दिखाएंगे तो सबसे पहले जो दोस्तों चेक करने के लिए हम मल्टिपल अगो सबसे पहले हम लाइन से कनेक्ट करेंगे जो कि हम सुच और यहां बेर करते हैं तो कोई वी रेडिम हमें देखने को नहीं मिलता है और ना ही पावर LED हमें जलता हुआ दिखाई देता है तो दोस्तों इस मिक्सर पर क्या फॉल्ड है दोस्तों चलिए हम चेक करके देखते हैं और इस पर जो इसक्रूप लगे हुए सबसे पहले हम इसको खोलेंगे और खोलने के बाद से हम टेस्ट करके पूरी डिक्लियर के सा कबर को हम चेक करके देखेंगे और इसे रिपेर भी करेंगे लाइफ आपके सामने अब अब इसक्रूप को निकाल चुके हैं बाहर अब इसकी जो है कि कबर को हम निकालेंगे और इसके टेस्टिंग करेंगे करेंगे एक फ्के फीमेदो करेंपे ल्ल्री बाहर इंज तो दोस्तों मिक्सर को हम खोल के बाहर निकाल चुके हैं और इस पर टांस थरमर जो की इस पर जो नट लगे हुए mu 달ick कि अब देख सकते हैं थोड़ी सीं बोट को दुस्तों करूच अया है जिसकी बज़ए यह संस्तरमyorsun खूलने debate तो चलिए हम इसके बिस्तिंग करेंगे दोस्तों और मल्टी मीटर के दोबारा हम सबसे पहले वायर को चेक करेंगे इसमें जो wire लगे हुए है दोस्तों screw और यहाँ एक fuse लगा हुआ है fuse को भी हमी चेक करके देख लेना है इस जगह sellotape सटा हुआ है और यहाँ fuse लगा हुआ है और fuse के जगह हम multimeter के set check करेंगे और multimeter को हम beep पर set कर देंगे जो कि इस तरह beep की आवाज सुनाई देगी अगर wire सही हो तो तो दोस्तों यह wire जो है दोस्तों ठीक है अब जो है दोस्तों दूसरा इस wire को हमी चेक करना है जो की switch से connect है तो switch पर भी हमें cover को निकाल लेना है और निकालने के बाद हम इसकी चेक करेंगे तो दोस्तों cover दीक रहा है अब इस जगह हम चेक करेंगे फिर से यह पहले wire ठीक है दूसरा wire यहाँ इस जगह है switch पर जो की हम यहाँ से check करेंगे फिर से उन दुपर चेक करते हैं तो दोस्तों यह switch खराब है दोस्तों इस switch को हम change करके देखते हैं इस switch में ही कुछ खराबी है और दिकत है जिसकी वज़े से यह mixer on नहीं हो रहा है तो चलिए सबसे पहले हम इस switch को change करेंगे तो दोस्तों multimeter पर हमें यह switch पर कोई भी weave सुनाई नहीं देता है अनि कि यह switch खराब हो सकता है चलिए अब switch से हम wire को निकाल चुके हैं अब फिर से हम multimeter के दवारा इसे check कर लेंगे खोलने के बाद तो इस जगह जो है वीप की आवाज हमें इधर से भी सुनाई नहीं देता है इधर से भी सुनाई नहीं देता है तो दोस्तों इस switch को हम change कर देते हैं और इसकी जगह हम नया लगा के फिर से हम दुबारा line दे करके आपसे भी कम दिखाएंगे तो सुच को इस तरह से फूस करके हमें बाहर निकालना है जो की इस तरह लगा हुआ है तो दोस्तों ये switch निकल चुका है ये तीन एमप्यर की switch है जो की हमारे पास तो दोस्तों तीन एमप्यर का सेम सुच हमारे पास मौझूद है चलिए हम इसकी salding करेंगे और इस mixer पर फिर से हम दुबारा line को देने के बाद हम इस पी चेक करके देखेंगे तो ये switch फूस हो चुका है अब इसकी हम salding करेंगे तो दोस्तों ये salding हो चुका है अब चलिए हम दुबारा जो है फिक से हम line से connect करके देखते हैं तो दोस्तों जैसे ही हम line से connect कर चुकी है अब देख सकते हैं यह power led हमारी ये जल रही है तो दोस्तों ये छोटी सी switch का ही दोस्ता जिसकी वज़से इस mixer पर line नहीं आ रहे थी तो दोस्तों ये छोटा सा information और छोटा सा video अगर आप सभी फूलो कर दिजिएगा तो मिलते हैं ऐसे ही नई वीडियो लेकर के तब तक के लिए जैहिंद बंदे मात्रम